तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपसे BA Music Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि BA Music Course क्या है, इसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं, इसका कोर्स ड्यूरेशन क्या है, Eligibility क्राइटेरिया और Job प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं। यानी अगर आप BA Music का कोर्स कर लेते हो आपको कौन सी Job मिल सकती है, तो यह सारी बातें आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे BA Music Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं। दोस्तों, अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और आपको यह जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि what is BA Music Course, यानी BA Music Course क्या है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि BA Music Course एक अंडर ग्रेजुएट कोर्स है और इस कोर्स को जो स्टूडेंट्स होते हैं वो 12th की क्लास को पास करने के बाद करते हैं। यह कोर्स काफ़ी स्पेशलाइज्ड कोर्स है। इस कोर्स के माध्यम से आपको म्यूज़िक के रिलेटेड चीज़ें सीखने को मिलेंगी। म्यूज़िक के साथ साथ इस कोर्स में आपको डांस के फंडामेंटल्स के बारे में भी बताया जाएगा। तो इस कोर्स के माध्यम से आप म्यूज़िक के क्षेत्र में अपना करियर बना सकते हो। अगर आपका इंटरेस्ट म्यूज़िक की दुनिया में है तो यह कोर्स आपको बेहद अच्छा बेनिफिट दे सकता है। अगर आप में म्यूज़िक की स्किल है तब यह कोर्स आप काफ़ी अच्छे तरीके से और इजीली कर पाओगे। अभी आपसे मैं कोर्स ड्यूरेशन के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यह कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह कोर्स 3 वर्ष का कोर्स होता है और सेमेस्टर सिस्टम के बेस के ऊपर आप इस कोर्स को पूरा करते हो। अभी आपसे मैं Job प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप BA Music का कोर्स कंप्लीट कर लेते हो आपको कौन सी Job मिल सकती है। तो दोस्तों, आप म्यूजिक डायरेक्टर बन सकते हो। इसके अलावा आप कंपोजर और प्रोफेसर बन सकते हो। आप प्रोफेसर बनकर कॉलेज में बच्चों को पढ़ा सकते हो। इसके अलावा आप चाहें तो आप सिंगर बन सकते हो। तो यह सब आपकी पर्सनल इंटरेस्ट और नॉलेज के ऊपर ही डिपेंड करता है। अभी मैं आपसे सब्जेक्ट्स के बारे में डिस्कस करने वाला हूं कि BA Music Course में आपको किस प्रकार के सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने के लिए मिल सकते हैं। तो इस कोर्स में आपको music and literature, classification of music, forms of light music, place of music in fine arts और कॉन्सर्ट सिंगिंग एक्सेट्रा जैसे सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने के लिए मिल सकते हैं। और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान करवाए जाते हैं। यह सारे सब्जेक्ट्स यूनिवर्सिटी और कॉलेज के सिलेबस के हिसाब से डिफरेंट हो सकते हैं।
तो दोस्तों, अभी मैं आपसे Eligibility और Admission प्रोसेस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि आप इस कोर्स में किस प्रकार से Admission ले सकते हो। तो दोस्तों, इसके लिए आपको जो 12th की क्लास है वो आपको पास करनी होगी। 12th की क्लास आप किसी भी स्ट्रीम में पास कर सकते हो। 12th की क्लास को पास करने के बाद आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। जब आपका एंट्रेंस एग्जाम क्लियर हो जाएगा आपको कॉलेज में Admission मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको एंट्रेंस एग्जाम नहीं देना फिर भी आप किसी प्राइवेट कॉलेज में डायरेक्ट Admission ले सकते हो। तो जैसे सिर्फ कॉलेज के ऊपर ही डिपेंड होता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपसे BA Music Course के बारे में आपसे मैंने डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपका जो डाउट होगा वो क्लियर हो चुका होगा, लेकिन फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में काफ़ी कोर्सेज के बारे में वीडियो मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों, अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी? अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।